हाय एवरीवन, आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जूम का नया फीचर। यदि आप जूम अपने टीचिंग में यूज़ करते हो तो ये फीचर बहुत ही कमाल का है, आपको बहुत पसंद आएगा। तो ये फीचर के बारे में बताने से पहले मैं चाहूँगा कि यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और यदि ये वीडियो पसंद आता हो तो लाइक ज़रूर करना। तो चलिए नए फीचर के बारे में बात करते हैं। तो ये इमर्स व्यू क्या होता है, हमारे पास जो व्यूज़ के अलग अलग ऑप्शंस रहते हैं, जैसे कि गैलरी व्यू है या स्पीकर व्यू है, तो उसमें और एक नया फीचर ऐड हो चुका है जिसको बोलते हैं Immersive view. तो इसको किस तरह से इनेबल करें हमारे Zoom Meeting में, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपका जो जूम ऐप है यदि इंस्टॉल्ड है आपके कंप्यूटर में तो उसको अपडेट करना पड़ेगा, क्योंकि ये जो फीचर है वो अपडेटेड वर्जन में ही है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपके जो टॉप राइट कॉर्नर में आपका जो प्रोफाइल पिक्चर है उस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर आपको चेक फॉर अपडेट आएगा, इसे क्लिक करना है तो ये अपडेट हो जाएगा। उसके बाद में जूम के सेटिंग पे जाना है, तो इस सेटिंग पे क्लिक करने के बाद डाउन में देखिए व्यू मोर सेटिंग आता है, इस पर क्लिक कीजिए। तो जैसे इस पर क्लिक करेंगे हम तो हमारे ब्राउज़र सेटिंग में आता है। तो ब्राउज़र सेटिंग ओपन होने के बाद में यहाँ पर देखिए मीटिंग सेटिंग्स में इन मीटिंग एडवांस, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये नीचे स्क्रॉल करते हुए जाएगा और स्क्रॉल करके देखना है, यहाँ पर आगे नीचे हमारे पास Immersive view है। तो ये Immersive view जो है इसको ऑन करके रखना है ताकि आपके Zoom Meeting में भी Immersive view दिख सके। ओके, अब यहाँ आने के बाद हम चलते हैं Zoom Meeting की तरफ। अब यहाँ मैं न्यू मीटिंग क्रिएट कर देता हूँ। क्या तो देखिए यहाँ पर न्यू मीटिंग क्रिएट हो चुकी है। अब सीधे हम चलते हैं व्यूज़ पे। तो ये जो व्यूज़ है इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आ जाता है इमर्सिव सेंस। तो इमर्सिव सेंस पे क्लिक करते हैं हम तो हमारे पास अलग अलग ऑप्शंस आ जाते हैं इमर्सिव के। तो यहाँ कौन कौन से ऑप्शंस है तो देखिए यहाँ जो है ये आर्ट गैलरी है, तो इसे क्लिक करेंगे हम। यदि इसको स्टार्ट कर देता हूँ मैं तो हमारा जो व्यू रहेगा कुछ इस तरह से रहेगा। यहाँ पर जो व्यू है इसे मैं मैनुअली भी शिफ्ट कर सकता हूँ। यहाँ पर जो गैलरी दिख रही है सभी पार्टिसिपेंट्स के वीडियोस यहाँ पर एज अ गैलरी दिखेगा और मैं यहाँ पर जिसे जहाँ पर रखना चाहूँगा वहाँ पर मैं मैनुअली रख सकता हूँ। ओके, उसके बाद यदि चेंज करना है तो वापस से व्यूज़ में जाइए और यहाँ चेंज Immersive view बोलिए। अब यहाँ पर देखिए दूसरा जो है ऑडिटोरियम है, तो इस ऑडिटोरियम में यदि मैं इसको स्टार्ट करता हूँ तो मुझे ऐसा लगेगा कि मैं ऑडिटोरियम में हूँ और यहाँ पर आपका वीडियो फिर से आप शिफ्ट कर सकते हो जहाँ पर चाहो आप वहाँ पर। ठीक है, आपके पास काफ़ी सारे अलग अलग ऑप्शंस हैं यहाँ। फॉर एग्जांपल जैसे अगर ट्यूशन्स की मीटिंग है तो आप ये फायर व्यू ले सकते हैं। ओके, इसे भी आप सेट कर सकते हैं। इनमें सबसे अच्छा यदि आप टीचर है और क्लास लेते हैं तो आपके लिए जो बेटर है ये क्लासरूम वाला है। तो इस क्लासरूम वाले जो व्यू में व्यू दिखता है, जैसे यहाँ पर सिटिंग क्लासरूम्स के स्टूडेंट्स दिखेंगे और यहाँ पर आपका सेंटर में एज अ टीचर वीडियो दिखेगा और बाकी सब आपके हर एक चेयर पे आपके स्टूडेंट दिखेंगे। सो, ये था आपका Immersive view के बारे में। सो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिए और इसे शेयर ज़रूर कीजिए।
तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for now.